नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ Milling Machine के बारे में। उससे पहले जान लेते हैं कि Milling Machine होती क्या है। Milling Machine एक वर्साटाइल मशीन टूल है जिसके प्रयोग से हम लार्ज नंबर ऑफ ऑपरेशन को परफॉर्म कर सकते हैं और वर्तमान में आधुनिक प्रोडक्शन वर्कशॉप में इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और Milling Machine के प्रयोग से हमारी जो प्रोडक्शन जो रेट है वो बढ़ गया है और एक प्रकार से मास प्रोडक्शन वर्क इसमें कर सकते हैं और साथ में काफ़ी फास्ट प्रोडक्शन होती है और हाई एक्यूरेसी के साथ उसको किया जाता है स्मॉल और मीडियम जॉब्स के ऊपर। और Milling Machine ने shaper, planer, slotter इत्यादि मशीन टूल को रिप्लेस कर दिया है, क्योंकि इन मशीन टूल्स के द्वारा जब हम लॉन्ग जॉब पर मशीनिंग करते थे वो काफ़ी स्लो होती थी Milling Machine के कंपैरिजन में। तो बात करते हैं कि जो Milling Machine होती है इस पे जो वर्किंग की जाती है वो एक रिवॉल्विंग मल्टी पॉइंट कटर होता है, जो आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं। उसको रोटेट करके मटेरियल को रिमूव किया जाता है वर्क पीस के ऊपर से और रिवॉल्विंग कटर को अर्बर पर इसको होल्ड किया जाता है। अब बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ Milling Machine के बारे में। वैसे तो डिफरेंट टाइप की Milling Machine की बहुत ज़्यादा वैरायटी अवेलेबल हैं। हम बात करेंगे broad classification of Milling Machine के बारे में। जो ब्रॉड क्लासिफिकेशन है उसमें अगर हम देखें, सबसे पहले है column and knee type Milling Machine. एक प्रकार से यह जनरल पर्पज मशीन होती है जिसमें एक सिंगल स्पिंडल का ही हम प्रयोग करते हैं और इसको ज़्यादातर टूल रूम या फिर मशीन शॉप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। फर्दर इसकी क्लासिफिकेशन है जिसमें हैंड Milling Machine है, horizontal milling machine है, vertical milling machine है, यूनिवर्सल Milling Machine है और ओमनीवर्सल Milling Machine, ये इसकी फर्दर कैटेगराइजेशन है। उसके बाद जो सेकंड टाइप है Milling Machine का वो है फिक्स्ड बेड टाइप और मैन्युफैक्चरिंग टाइप Milling Machine. अगर हम इसको कंपेयर करें कॉलम एंड नी टाइप के साथ तो उसके कंपैरिजन में इस टाइप की Milling Machine ज़्यादा हैवी वेट होती हैं, काफ़ी रिजिड होती हैं, साइज़ में भी बड़ी होती हैं और ये Milling Machine tool room work के लिए सूटेबल नहीं रहती। और fixed bed type Milling Machine के फर्दर टाइप हैं, सबसे पहले है प्लेन टाइप। प्लेन टाइप में सिंगल हॉरिजॉन्टल स्पिंडल होता है, डुप्लेक्स हेड इसमें डबल हॉरिजॉन्टल स्पिंडल होता है, ट्रिप्लेक्स हेड इसमें टू हॉरिजॉन्टल और वन वर्टिकल स्पिंडल होता है और राइज एंड फॉल टाइप इसे हम प्रोफाइल मिलिंग के तौर पर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक प्रकार से ये Milling Machine ऑटोमेटिक भी हो सकती है और सेमी ऑटोमेटिक भी हो सकती है और मल्टी पीस मिलिंग इसमें की जाती है, एक साथ बहुत सारी जॉब के साथ परफॉर्म किया जाता है।
और इस पर हम slot cutting, grooving, gang milling इत्यादि कर सकते हैं। उसके बाद है प्लेनर टाइप Milling Machine. इसको हम हैवी वर्क के लिए इसका यूज़ करते हैं और इसमें मैक्सिमम फोर टूल हेड को इसमें माउंट कर सकते हैं और उन्हें हम वर्टिकली और ट्रांसवर्स डायरेक्शन में एडजस्ट कर सकते हैं। और इसकी जो कंस्ट्रक्शन है वो प्लेनर की तरह ही होती है, काफ़ी रोबस्ट और मैसिव कंस्ट्रक्शन होती है। उसके बाद है production milling machine. Production milling machine एक प्रकार से वो मैन्युफैक्चरिंग मशीन है, लेकिन इसमें अगर हम बात करें जो बेड है वो फिक्स नहीं होता दूसरी मशीनों की तरह, और उसके आधार पे ये तीन टाइप की होती है, rotary table, drum type, pressure controlled, और लास्ट में है स्पेशल पर्पज़ Milling Machine. जैसा कि नाम से ही पता चलता है स्पेशल पर्पज़, कि इस टाइप की Milling Machine को किसी स्पेसिफिक पर्पज़ को कंप्लीट करने के लिए इसको डिज़ाइन किया जाता है। तो वो सब इसके जो फर्दर टाइप हैं उसमें थ्रेड Milling Machine है, प्रोफाइल Milling Machine है, gear milling machine, cam milling machine, planetary milling machine, double end milling machine, skin milling machine और स्पर Milling Machine, ये इसके टाइप हैं। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि Milling Machine क्या होती है और Milling Machine कितने टाइप की होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।